स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से बिग ब्रेकिंग न्यूज, और बिग ब्रेकिंग न्यूज क्या है कि फाइनल रिजल्ट जारी करने से पहले नया नोटिस जारी। तो आयोग फाइनल रिजल्ट जारी करने से पहले एक नया नोटिस जारी किया है, और कौन सी भर्ती का नोटिस जारी किया है ये हम देखेंगे, और कौन से भर्ती के अभ्यर्थी इंतज़ार में थे फाइनल रिजल्ट के, लेकिन उससे पहले एक नया नोटिस आ गया है और आयोग ने पदों की संख्या घटा दी है। तो कौन सी भर्ती में पदों की संख्या घटाई गई है? फाइनल रिजल्ट के इंतज़ार में बैठे अभ्यर्थियों को एक और झटका। तो अभी इंतज़ार में बैठे हैं अभ्यर्थी फाइनल रिजल्ट के, लेकिन उससे पहले आयोग ने नया नोटिस जारी करके अभ्यर्थियों को झटका दिया है और आयोग ने पदों की संख्या घटा दी है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या है नोटिस। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि 23 जून आज ये नोटिस जारी हुआ है आयोग के द्वारा, और कौन सी भर्ती है जिसमें पदों की संख्या घटाई गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जूनियर इंजीनियर 2018, चार परीक्षा 2018 जो आपकी सम्मिलित अवर अभियंता संगणक एक फोरमैन समान चयन जो प्रतियोगात्मक परीक्षा 2018 थी, उन उसमें जो विभिन्न विभागों में रिक्त अवर अभियंता विद्युत यांत्रिक के 148 पद, अवर अभियंता सिविल के नौ सौ बयासी पद, अवर अभियंता जलकल के 111, अवर अभियंता मुद्रण ओवरसियर के 6, अवर अभियंता विद्युत 7, अवर अभियंता कृषि अभियंत्रण, उसके बाद यहाँ पे के 29 थे। उसके बाद अवर दूरदर्शन अभियंता 1, अवर अभियंता ऑटोमोबाइल 1, विद्युत अवर अभियंता 7 और विद्युत एवं यांत्रिक फोरमैन वर्ग 1 का के 3, अवर अभियंता यांत्रिक 35, और अभियंता 43 और संगणक 4, कुल 1477 पदों के सापेक्ष चयन हेतु भारतीय नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए गए थे। तो ऑनलाइन आवेदन 1477 पदों पर लिया गया था। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निदेशक मुद्रण एवं लेखक सामग्री उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के नियंत्रण अधीन अवर अभियंता विद्युत अवर अभियंता विद्युत के रिक्त कुल 7 पद थे, जिनमें अनारक्षित 5, अनुसूचित जाति का 1 पद, अनुसूचित जनजाति का कुछ नहीं था, अन्य पिछड़े वर्ग का 1 पद सम्मिलित थे। कुल रिक्त कुल 7 पदों के सापेक्ष सारणी 2 के क्रमांक 5 पर क्षैतिज अक्षर पर विवरण महिला 1 पद दिया गया था। उसके बाद उक्त विज्ञापन में स्पष्ट रूप से उल्लेख किया गया था कि रिक्त पदों की संख्या घट बढ़ सकती है। तो पहले भी बता दिया गया है कि यहाँ पे जो रिक्त पदों की संख्या है वो घट बढ़ सकती है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि निदेशक मुद्रण एवं लेखन सामग्री उत्तर प्रदेश इलाहाबाद में पत्र संख्या जो भी दिया है ये वहाँ पे 7 पदों पर उपलब्ध कराए गए अधियाचन को वापस लिए जाने के निर्णय से अवगत कराया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो अधियाचन था उसको वापस ले लिया गया है विभाग के द्वारा, जो कि निदेशक मुद्रण एवं लेखक सामग्री जो डिपार्टमेंट था उसने वापस लिया है। तो सूच्य है कि रिक्त पदों पर चयन कराए जाने अथवा न कराए जाने हेतु अधियाचनकर्ता विभाग का निर्णय आयोग पर बाध्यकारी होता है, जिसके दृष्टिगत विभाग द्वारा लिए गए निर्णय क्रम में माननीय आयोग द्वारा निदेशक मुद्रण एवं लेखक सामग्री उत्तर प्रदेश इलाहाबाद के उक्त विज्ञापित अवर अभियंता विद्युत के साथ पर, पद पर चयन की कार्रवाई न किए जाने तथा अधियाचन विभाग के मूल रूप में वापस किए जाने का निर्णय लिया गया है। तो अब आपका जो इलाहाबाद में जो अभ्यर्थी चाहते थे कि उनको जो मुद्रण एवं लेखन सामग्री उत्तर प्रदेश इलाहाबाद में उनको डिपार्टमेंट मिल जाएगा, लेकिन अब आयोग ने जो विभाग था उसने अपना अधियाचन वापस ले लिया है। तो अब इस पद पर जो सात पद थे अब इसमें इसमें भर्ती नहीं होगी। तो अभ्यर्थियों को बहुत झटका है और उन लोगों को जो चाहते थे कि इलाहाबाद में उनकी पोस्टिंग हो, लेकिन अब क्या कर सकते हैं क्योंकि जो जो आयोग ने नोटिस जारी किया है पद पदों जो वापस ले लिए गए हैं तो अधियाचन क्योंकि जो विभाग है उसने ही वापस ले लिया है। अभी देख रहे हैं आप जो नए विज्ञापन आया है सिविल सिविल के जो जेई के विज्ञापन आए हैं उसमें पदों की संख्या बढ़ रही है और ये 2018 की भर्ती में पदों की संख्या कम हो रही है। जी वैसे भी आप देख रहे हैं कि जेई इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स की कहाँ वैकेंसी आ रही हैं, आ ही नहीं रही हैं। अभी आप सिविल का सिविल की आई थी और उसके बाद जो है अभी अभी इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का कुछ पता भी नहीं है कि कब तक आएंगी वैकेंसी और और आयोग ने ये जो है आपका जो पद थे उसमें भी कमी कर दी है। तो इस तरीके से ये नोटिस जारी किया गया आयोग के द्वारा और फाइनल रिजल्ट जारी करने से पहले ये नोटिस आया है। तो आप देखते हैं फाइनल रिजल्ट आपका कब तक आता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो वीडियो आपको पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक कर लीजिएगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।